Hey guys, welcome back to Kajal's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर मूली का अचार। सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में इसे बनाया है और आपके खाने के स्वाद को ना और भी बढ़ा देगा। इसे आप पराठे के साथ या फिर जो है दाल चावल के साथ या फिर रोटी के साथ खाइए, बहुत ही बढ़िया बना है और बहुत ही कम चीज़ों से हमने इसे बनाया है। तो चलो रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ हमने एक गाजर और एक मूली ले ली है। तो अभी सबसे पहले इसका छिलका निकाल देना है। मैंने टेस्ट के लिए ना इसमें थोड़ी सी मिर्ची भी ऐड की है, हरी वाली मिर्च ली है, इससे बहुत ही बढ़िया बन जाता है। अगर आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने चार हरी मिर्च ली हैं। तो हमने यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले इसका छिलका निकाल देना है। मैंने यहाँ पे मूली को ना कम लिया है, Radish को कम लिया है, आधी लिए मैंने यूज़ की है। गाजर पतली थी इसलिए मैंने एक पूरी यूज़ कर ली है। छिलका निकाल देना है इसका हमने यहाँ पे। फ्रेंड्स, मेरे पापा का जो है ये फेवरेट अचार था हमारे घर में। मतलब जब भी ठंड आती थी, सर्दियाँ आती थी, तभी गाजर आती थी ऑफकोर्स। तो पापा जो है ये अचार बहुत ही शौक़ से खाते थे और अभी मैं पापा की लड़की जाने की मैं भी बहुत शौक़ से खाती हूँ, बहुत ही बढ़िया बनता है। और अचार के साथ साथ ना कुछ यादें भी ताज़ी हो जाती हैं, जैसे कि पापा को मैं अपने बहुत मिस करती हूँ जब भी अचार बनाती हूँ। तो हमने यहाँ पे क्या करना है, इसका छिलका निकाल लिया है यहाँ पे हमने। अभी हम इसके पीसेस कर लेंगे, कुछ इस तरह से हमने इसके पीसेस कर लेने हैं और इसे लंबा लंबा सा काट लेंगे। कुछ इस तरह से हमने इसे लंबा लंबा काट लेना है। आप जिस तरह से चाहें छोटे बड़े इसके पीसेस रख सकते हैं। और ये जो अचार है, एक तो इसे बनाने में टाइम बहुत कम लगा है, इसे धूप में नहीं रखना है और इसे जो है आप बनाकर कम से कम सात से आठ दिन के लिए फ्रिज में रख सकते हैं और इसे जो है एंजॉय कर सकते हैं खाने के साथ। और अभी हमने यहाँ पे इसके पीसेस कर लिए हैं। इसी तरह से हम हरी मिर्च को भी कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये जो अचार है ना, इसके लिए मसाले भी बहुत ही कम यूज़ किए हैं, बहुत ही कम चीज़ों से अचार बना है। इंस्टेंट अचार है, जल्दी से बन जाता है और इसे आप जैसे ही बनाएंगे ना तब भी खा सकते हैं। मतलब इसे रखना नहीं है, इसे थोड़ी देर के लिए भी आप इसे बनाइए और खाने के साथ अपना एंजॉय कीजिए। और हरी मिर्च को इस तरह से मैंने लंबा लंबा सा काट लिया है। आप यहाँ पे चाहे तो हरी मिर्च को जो है कैंची के साथ भी कट कर सकते हैं। किसी किसी को लगती है हरी मिर्च, इवन मेरे को भी लगती है, लेकिन लंबे लंबे पीसेस करने के लिए मैंने यहाँ पे नाइफ़ ही यूज़ किया है। तो अभी हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे मसाले। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ सबसे पहले नमक, वन टीस्पून लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे हल्दी ली है मैंने थोड़ी सी, हल्दी से बहुत ही बढ़िया कलर आएगा तो इसमें डाल देनी है। थोड़ी सी मैं लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है। और यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून हल्दी ऐड की है, इसमें डाल देनी है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे Mustard seeds powder. तो हमने यहाँ पे क्या करना है, राई है ना, राई, इसे लेकर इसे दरदरा सा कूट लेना है, पीस लेना है इसे। हमने यहाँ पे कुछ इस तरह की राई थी, देखो आखा राई जिसे कहेंगे, और इसे मैंने पीस लिया है।
तो इसका इस तरह से दरदरा पाउडर बना के मैं रेडी करके रख लेती हूँ। जब दिल करता है अचार बना के खा लेती हूँ, क्योंकि ये भी मेहनत नहीं कि फटाफट इसे पीसना पड़ेगा लाइक। तो अभी हमने इसे इसमें डाल देना है और मैंने यहाँ पे टोटल डेढ़ स्पून या जो है इसमें ऐड किया है। वन टेबल स्पून लगा लो, इसमें ऐड कर देना है। और इसे अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, कुछ नहीं और करना, कवर करना है। कवर करके अच्छे से मिक्स कर लेना है, बिल्कुल अच्छे से हिला लेंगे। आप चाहे ना इसमें थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल भी ऐड कर कर सकते हैं, सरसों का तेल, वो भी गर्म करके नहीं ऐड करना, डायरेक्ट थोड़ा सा इसमें डाल सकते हैं अच्छे से कलर के लिए। और अभी हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी ना हमारा अचार अच्छे से मिक्स नहीं हुआ होगा, देखो। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम यहाँ पे। और इस स्टेज पे चाहे तो आप तो इसमें जो है थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डाल सकते हैं और डालकर इसे मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा सूखा सूखा सा रहेगा पहले और इसे जो है दो से तीन मिनट के लिए रखेंगे, इसमें जो है मॉइस्चर आ जाएगा, कुछ इस तरह से गीला गीला सा हो जाएगा। देखो मैं आपको दिखाती हूँ, दो मिनट रुको, इसे अच्छे से मिक्स करना है, फिर मैं आपको दिखाऊंगी कैसा जो है इसमें मॉइस्चर आना है। इस मतलब इसमें दो से तीन मिनट के बाद हमारे यहाँ पे अचार जो है कुछ इस तरह से हो जाएगा। देखो गीला गीला सा हो गया ना, इस तरह से अचार जो है बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। इंस्टेंट अचार है, है ना, बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी बनता है, खाने में भी कितना टेस्टी लग रहा है ना। तो इस तरह से आप इसी अचार को बना सकते हैं और आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.